Hello friends, welcome back to my channel आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ एक बढ़िया सी delicious chicken chowmin जो अक्सर हम साम को बिठे बिठे decide कर लेते हैं कि चलिए आज chowmin खाया जाए तो हम फटा फट रेडी हो जाते हैं और घर के पास वाले कोई वे एक street food के पास चल जाते हैं और चowmin अडर कर देते हैं लेकिन ये चowmin हम घर पे बहुत ही आसान तरीके से बना सकते हैं और ये काफी healthy भी होता है सबसे पहले देख लेते हमें क्या-क्या चाहिए एक perfect chicken chowmin बनाने के लिए किसी भी तरीके के चowmin बनाने के लिए हमें सबसे पहले noodles चाहिए second most important है चowmin मसाला next है different type के sauces then chicken और different type के veggies और scrambled egg तो चल ये चowmin बनाना सुरू करते हैं मैंने यहाँ पे half kg bonless chicken लिया है और इसको छोटे-छोटे pieces में cut किया है ये देखिए ऐसे pieces होने चाहिए उसमें हम डालेंगे 1 spoon red chili powder 1.5 spoon black pepper powder 1 spoon salt 1 spoon ginger garlic paste और 1.5 lemon को squeeze करके लेंगे अब mix कर देंगे सारे चीजों अच्छे से उसको mix करने के बाद उसे हम ढखके आदा घंटे के लिए पारिनेट करेंगे अब हम सारे veggies ले ले लेंगे मैंने यहां पर गाजर और capsicum को julienne में cut किया है और onion को भी लंबे-लंबे size में cut किया है cabbage को भी बहुत पतले-पतले size में cut किया है और garlic को chop करके लिया है और spring onion को हम garnishing में use करेंगे अब हम masala ready कर देते हैं 1 spoon jira powder 1 fourth teaspoon black paper powder 1 fourth teaspoon धन्या powder 1 half spoon red chili powder mix कर देंगे सारे चीजों को अब हमारा homemade chowmin masala ready तो चली अब noodles बनाते हैं पानी गरम कर देंगे और उसमें 1 spoon salt add करेंगे और 1 spoon के curry oil उसको boil होने देंगे boil होने के बाद हम उसमें noodles आड करेंगे noodles आप ऐसे भी डाल सकते हैं या फिर तोड के भी डाल सकते हैं मिला देंगे उसको अच्छे से और 5 minute तक cook करेंगे 5 minute हो गये हैं अब उसको हम check करेंगे 50% हो गया है अब हमको और 2 minute पकाना है 2 minute हो गये हैं अब उसको हम चनी में चान लेंगे ये देखिए नूडल हमारा रेडी हो गया है उसको तुरंथ ही स्ट्रेन कर लेना है और उसको चम्मत से ऐसा ऐसे थोड़ा स्प्रेड कर देना क्यूंकि हमें नूडल के कुकिंग प्रोसेस को स्टॉप करना है ने तो नूडल हमारे सॉप्ट हो जाएंगे कढ़ाइं में वान स्पून के करिब ओईल डालेंगे और मैंने यहां पे दो एग ले लिया है और उसमें थोड़ा सा सॉल्ट डालके उसको फेट लेंगे और उसको कढ़ाइं में डाल देंगे धियान रखे यहां पे स्टोब हमारा मीडियूम opens है और उसको चम्मच से अच्छे से मिक्स कर देना है यह देखिए स्क्रेंबल्ड एग हमारा रेडी है अब उसको हम एक प्लेट में निकाल देंगे वापस उसी कढ़ाई में हम तीन स्पून के करीब ऑइल डालेंगे ऑईल गरम होने के बाद हम उसमें मैरिनेटेड किया हुआ चिकेन आड कर देंगे अभी चिकेन को हमें हाई हीट पे भुनना है एक से दो मिनिट अच्छे से भुनने के बाद ग्यास को हम मिडियम कर देंगे और 7-8 मिनिट के लिए चिकेन पूरा पकने तक उसको हम भूनेंगे इस बात का थोड़ा हमें ध्यान रखना है कि चिकेन को हमें ढखना नहीं है इसको ओपेन में ही पगाना है चिकेन हमारा रेडी हो गया है अब इसको हम एक प्लेट में निकाल देंगे बापस उसी कड़ाई में हम 2 स्पून के करीब ओयल डालेंगे और उसमें चौप किया हुआ गार्लिक आड़ कर देंगे थोड़ा सा सौटे होनी के बाद उसमें हम ओनियन आड़ करेंगे इसको हमें बार-बार मिक्स करना है क्यूंकि गैस हमारा हाई हिट पर है फिर उसमें हम गाजर आड़ कर देंगे एक मिनिट के बाद कैपसिकम जल्दी पक जाता है इसलिए हम कैपसिकम थोड़ा लेट में डालेंगे और अभी मसाला रेडी करके रखा था आड़ कर देंगे मिक्स कर देंगे अच्छे से और आखिर में हम कैपस कट करके रखे थे आड़ करेंगे सबसे एंड में डाला क्यूंकि cabbage थोड़ी क्रंची रहेगी तो वह बढ़िया लगेगा नहीं तो एक सौगी सी चाउमीन बनकर आएगी वह इतना अच्छा नहीं लगता है चाउमीन हमेंसा क्रंची ही अच्छा लगता है डाल देंगे अब सारी चीजों को मिक्स कर देंगे अ आण स्पून भिनेगर और वान स्पून चिली सॉस मिक्स कर देंगे सारे चीजों को ध्यान रखे ग्यास हमारे एकडम हाई हीट पर है और थोड़ा साल्ट आड करेंगे बेजिस के हिसाब साम थोड़ा सौल्ट आलेंगे अब हम नूडूल्स आड करेंगे साथी साथ हमने जो चिकन बनाया था बो डाल देंगे और स्कंबल एक भी डाल देंगे और सारे चीजों को अच्छे से मिक्स कर देंगे जैसे सारे मसाले नूडूल्स और चिकन में आ जाए मिक्स कर देंगे अच्छे से देखिए मस्त सा चिकेन चावमिन हमारा बनकर रेडी है और उपर से गार्नी सिंग करने के लिए हम थोड़ा सा स्प्रिंग ओनियन डाल देंगे आहाहा क्या मस्त सा स्मेल आ रहा है दोस्तों मेरे मूँ में पाड़ी आ रहा है घर पे बना हुआ एकदम हेल्दी चावमिन तो फ्रेंट्स आप इसे घर पे बनाएए अपनी फैमिली के साथ खाये कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में सेयर कीजिए अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी तो मेरे चैनल को लाइक, सेयर, सब्सक्राइब जरूर कीजिए थैंक यू